अब नतीजों का सीजन चल रहा है तो एक के बाद एक नतीजों पर हमारा फोकस है और इस बीच RVNL ने RVNL ने अपने नतीजे घोषित किए थे, Rail Vikas Nigam Limited, जिसमें कि अगर नतीजों की बात करें तो नतीजे स्टेबल ही देखने को मिले थे कंपनी के। अगर सालाना आधार पर देखेंगे तो कंपनी की आय में हमने देखा कि करीब बीस परसेंट की ग्रोथ देखने को मिली और मुनाफे में पंद्रह परसेंट की ग्रोथ देखने को मिली थी और मार्जिन जो थे वो छः परसेंट से बढ़कर सिक्स पॉइंट थ्री परसेंट के कंपनी ने घोषित किए थे। नतीजों को और विस्तार से समझ लेते हैं और हमारे साथ नतीजों पर बात करने के लिए कंपनी के मैनेजमेंट भी मौजूद हैं और हमारे साथ इस पर जुड़ चुके हैं RVNL के Director Rajesh Prasad ji. Rajesh ji, thank you so much ET Now Swadesh को समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका आज के दिन जुड़ने के लिए हमारे साथ। आ, तो नतीजों की अगर बात करें तो इस बार हमने देखा काफ़ी स्टेबल क्वार्टर था, ईयरली बेसिस पर ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी नजर आई। क्वार्टर ऑन क्वार्टर हालांकि थोड़ी सॉफ्टनिंग थी, उसके पीछे की वजह आप क्या देख रहे हैं? क्या कुछ ग्रोथ ड्राइवर्स रहे इस क्वार्टर में और FY25 के लिए आप क्या Guidance देंगे?
ओके, सो पूजा जी, प्रशांत जी, सबको नमस्कार। सेवेंटी सेवेंथ इंडिपेंडेंस डे के लिए अग्रिम बधाई। और हमारा इतिहास रहा है ये पंद्रह अगस्त से फिफ्टींथ अगस्त 2002 को नेशनल रेल विकास योजना का uh, की घोषणा की गई थी।
जी।
उस समय के जो आदरणीय प्रधानमंत्री भारत रत्न श्री अटल बिहारी वाजपेयी ने किया था। तो आज के दिन ही हम हमारी कंपनी कंसीव हुई थी और आज हम 23 2002 मीन्स 21 इयर्स के बेसिकली अनाउंसमेंट से हो गए। सो, आपका जो क्वेश्चन है ये Q1 के लिए है, पर प्रोजेक्शंस के लिए है एंड आप FY24 नहीं, FY23-24 नहीं, आप 24-25 की भी बात कर रहे हैं। तो पहले मैं Q1 numbers को लेता हूँ। Q1 में आप देखेंगे कि हमारा टॉप लाइन भी ग्रो किया, बॉटम लाइन भी ग्रो किया। लास्ट फाइनेंशियल ईयर में top line, bottom line and then commissioning, it was all time high. And अगर आप सारे Q1 को अगर आप कंपेयर करेंगे RVNL के हिस्ट्री में, तो ये जो Q1 23-24 का था ये ऑल टाइम हाई था। तो टॉप लाइन करीब 17% प्लस से ग्रो किया था एंड बॉटम लाइन भी 17% से ऊपर ग्रो किया था। आपने जो फ्यूचर प्रोजेक्शन का बात किया तो FY23-24 में the top line will be around 21,000 crore plus, but the bottom line will grow with the same uh, percentage and we expect that it will be 1400 crore plus. And now if you want to the projection, to have the projection for the FY 24-25, so हमारी कंपनी का एफर्ट ये है कि हमारा जो टॉप लाइन है वो नॉमिनल तरीके से भी ग्रो करे तो हमें प्रॉब्लम्स नहीं है, बट हमारा बॉटम लाइन ग्रो होना चाहिए। और ये बॉटम लाइन तभी ग्रो करेगा जब हम अपने प्रोजेक्ट डिलीवरी में जो मार्केट से प्रोजेक्ट्स ले रहे हैं उसमें हम फर्दर इफिशियंसी लाएं। तो हमारा फोकस मार्जिन इंक्रीज करने का है और वो मार्जिन इंक्रीज हम तभी कर सकते हैं जब हम एक वैल्यू एडिशन करें अपने प्रोजेक्ट इम्प्लीमेंटेशन में। उसके लिए हम लोगों ने बहुत सारे डिटेल रोड मैप्स बनाए हैं, प्लान बनाए हैं, मिशन, मिशन एरियाज आइडेंटिफाई किए हैं। तो coming back to the question again, FY25 में हमारा जो ग्रोथ आउटलुक होगा वो बॉटम लाइन का अराउंड 16 टू 17% होगा। Top line may not grow to that extent because our nomination work has not been growing and it is only through the market. But आप ये चीज रियलाइज करेंगे कि अभी हमने 2 साल भी नहीं हुए हमारे को बिडिंग किए हुए, स्टार्ट किए हुए हमारी कंपनी को। तो इस दो साल से कम समय में हमने 175 बिड्स में पार्टिसिपेट किए और अप्रॉक्सीमेटली 95,000 करोड़ के रिजल्ट्स भी आ गए, जिसमें हमें 30,000 करोड़ के ऑर्डर्स मिल गए। तो ये एक अपने आप में एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है इन ए सेंस कि हम मार्केट में पहली बार गए, एक गवर्नमेंट कंपनी अपने आप को डिफरेंट तरीके से मोल्ड की और इतने सारे बिजनेस मार्केट से उठा के लाए। सो FY 24-25 में हमारा ग्रोथ रेट टॉप लाइन का नॉमिनल होगा, but bottom line will have the same kind of growth rate which we are having in the past.
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल सर। राजेश जी, प्रशांत बात कर रहा हूं मुंबई स्टूडियो से। नमस्कार और आपको स्वतंत्रता दिवस की सतहत्तरवीं वर्षगांठ जो हम मना रहे हैं उसकी अग्रिम शुभकामनाएं। जरा बताएं कि जो मार्जिन में एक सुधार है वो तो है, लेकिन फिलहाल कमोडिटी मार्केट की कीमतें हम मोटे तौर पर स्थिर ही देख रहे हैं, उसमें एक स्टेबलाइजेशन हमें नजर आ रहा है, उसके बावजूद मार्जिन बढ़ रहा है। इस पे आपका नजरिया क्या है? और जाहिर सी बात है ऑप्टिमिस्टिक होकर भी आप बहुत सी चीजों को देख रहे हैं। बिडिंग पे भी मैं एक सवाल के साथ आपके पास आऊंगा, लेकिन जरा इस पे आप जरा अपनी राय दें।
तो पहले मार्जिन बताने के पहले आप ये चीज को थोड़ा सा मैं मेरे मैं थोड़ा सा वक्त लूंगा कि हमारे क्या-क्या मॉडल्स हैं। तो हमारे मॉडल्स हैं जो गवर्नमेंट के जो प्रोजेक्ट्स हैं जो कि हमारे पास नॉमिनेशन में मिले थे, हमारे पास अपना जो कैपिटल है जो हमारे बैंक्स में है उसके इंटरेस्ट हैं, हम कुछ डिपॉजिट वर्क्स एग्जीक्यूट कर रहे हैं तो उसके कुछ एडवांसेस आते हैं डिपॉजिट वर्क्स के, हम डिविडेंड्स मिलते हैं। हमने पांच, हमारी कंपनी ने पांच स्पेशल पर्पस व्हीकल्स कमीशन किए हैं, तो उस कंपनी से हमें डिविडेंड्स मिलते हैं। और जो अभी हम बिडिंग के थ्रू जो प्रोजेक्ट्स ले रहे हैं, सो आप ये चीज देखेंगे कि हमारे ये डिफरेंट मॉडल्स हैं। डिफरेंट मॉडल्स में ये जो कंपोनेंट मार्केटिंग का है, जो बिडिंग के थ्रू लेने का है, वो आने वाले समय में इंक्रीज करेगा। अब ये जब इंक्रीज करेगा तो ये फिर हमारी कंपनी की इफिशियंसी पर डिपेंड करेगा। The way we have molded ourselves in last two years, less than two years, we are very confident that वो जो प्रोजेक्ट्स हम मार्केट से ले रहे हैं उसमें हम बहुत सारे वैल्यू एडिशन कर सकते हैं, उसमें हम अपने मार्जिन्स को इंक्रीज कर सकते हैं। अभी आप कुछ ही देर पहले मैं आपके इंग्लिश टीवी में, इंग्लिश चैनल में इंटरव्यू दे रहा था, तो अभी हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री का एक कोट आया था कुछ दिन पहले, पता नहीं आपने आ, उसको देखा था या नहीं देखा था। उन्होंने कहा था कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर हम क्रिएशन करते हैं, इसका मतलब लोगों के जीवन की आसानी, व्यापार में आसानी, रोजगार के नए अवसर, तेज विकास। तो ये एक पब्लिक सेक्टर होके हमारा सिर्फ एम केवल नंबर्स मार्जिन इंक्रीज करने का नहीं है, बट ये जो इंटेंजिबल बेनिफिट्स हैं वो भी क्रिएट करने का है।
बिल्कुल। राजेश जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका कीमती समय हमें देने के लिए। हमेशा की तरह काफ़ी अच्छा लगता है आपसे बात करके, क्योंकि देश जिस तरीके से प्रगति कर रहा है, आगे बढ़ रहा है, उसमें आपका, आपकी कंपनी का भी बहुत बड़ा योगदान है। आने वाले समय में हम फिर से आपसे जुड़ने की कोशिश करेंगे और इस पर विस्तार से भी चर्चा करेंगे आपके आगे की योजनाओं पर, लेकिन अभी फ़िलहाल समय की थोड़ी कमी है। लेकिन बहुत बहुत शुक्रिया आपका अपना कीमती समय हमें देने के लिए और नतीजों पर और आगे के ग्रोथ योजनाओं पर भी बात करने के लिए हमारे साथ। Thank you so much. तो ये थे Rajesh Prasad, RVNL के डायरेक्टर, और हम देख रहे हैं कि बाजार कमजोर है, लेकिन देखिए RVNL का स्टॉक के मामूली डेढ़ परसेंट की गिरावट के साथ कारोबार कर रहा है और हम देख रहे हैं पिछले काफी समय से स्टॉक में काफी शानदार रनअप भी देखने को मिला था। वंदे भारत प्रोजेक्ट का लेकर कुछ अड़चने आई थी बीच में, लेकिन वो भी सॉल्व होते हुए दिखाई दी और स्टॉक में लगातार एक तेजी बनी हुई थी। हमारे साथ दोनों ही एक्सपर्ट भी शामिल हो चुके हैं। आ, आ, हमारे साथ इस वक्त निमेश आ, आ, हमारे साथ इंडिपेंडेंट रिसर्च एनालिस्ट के निमेश ठाकर और कोटक सिक्योरिटीज के अमोल आठवले हमारे साथ जुड़ चुके हैं। आप दोनों का ही बहुत बहुत स्वागत है शो पर। निमेश, सबसे पहले आपसे RVNL पर राय लेना चाहेंगे, क्योंकि थोड़ी देर पहले मैनेजमेंट हमारे साथ जुड़े भी थे। स्टॉक में काफ़ी अच्छी तेज़ी हाल फिलहाल में हम देख भी चुके हैं, अभी थोड़ा नीचे आया है स्टॉक नतीजों के बाद, आ, लेकिन आ, इस लेवल पर भी क्या व्यू बन रहा है आपका RVNL में? अगर किसी नए निवेशक को एंट्री लेनी है तो क्या ये सही लेवल्स हैं?
वेरी गुड मॉर्निंग। देखिए, मैं मैनेजमेंट की कमेंट्री बहुत ध्यान से सुन रहा था और जिस तरह से मैनेजमेंट ने कमेंट्री दी है, एक लॉन्ग टर्म व्यू बुलिश है, बट ये प्राइस के अंदर स्टॉक के अंदर ऑलरेडी हमने काफी एक अच्छी रैली देख ली है और जिस तरह से मैनेजमेंट आने वाले दिनों के अंदर मार्जिन के अंदर थोड़ा जो है वो कंसोलिडेशन होने की बात कर रहे थे, मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं स्टॉक के अंदर जो है फ्रेश एंट्री पॉइंट ये लेवल से नहीं बनता है। एक वेट एंड वॉच करने की मेरी सलाह है और करीब 90 या 95 के आसपास स्टॉक में करेक्शन मिलता है तो आई थिंक वहां पर फ्रेश एंट्री बनती है। तो जिस तरह से टेक्निकल स्ट्रक्चर सजेस्ट करता है, तो अभी तो व्यू मेरा जो है वो फ्रेश एंट्री के लिए सजेस्ट नहीं करता हूँ, बट अगर किसी ने लोअर लेवल से होल्ड किया और वो लॉन्ग टर्म निवेशक है तो डेफिनेटली ये काउंटर के अंदर होल्ड कर सकते हैं। बाकी अदरवाइज जो है वो एक बार ये लेवल से प्रॉफिट बुक करने की भी सलाह जो है वो ये स्टॉक के अंदर बनती है।